Hello friends, welcome to Randhir super TET classes. दोस्तों मैं हूं Randhir Kumar. दोस्तों इस वीडियो में हम bpsc tre 3.0 के लिए 40 Marks का सामान्य अध्ययन के प्रश्नों को एनालिसिस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों इसमें उसी प्रश्न को शामिल किया गया है जो bpsc tre exam में पूछा गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पे 39 नंबर प्रश्न से देखिए, मायोपिया वह बीमारी है जिसमें व्यक्ति देख नहीं पाता है। दोस्तों मायोपिया ये क्या है कि आंख से संबंधित एक बीमारी है। इसमें क्या होता है, दूर की वस्तु स्पष्ट रूप से, पास की वस्तु को स्पष्ट रूप से, पास की तथा दूर की वस्तु को स्पष्ट से। दोस्तों मायोपिया जो होता है, दोस्तों मायोपिया को आ, हिंदी में निकट दृष्टि दोष बोला जाता है। दोस्तों निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है। ए नंबर इसका आंसर हो जाता है। दोस्तों इस निकट दृष्टि और दूर दृष्टि से बहुत सारे प्रश्नों को पूछा जाता है, तो चलिए एक बार हम उसको देख ले रहे हैं। देखिए दोस्तों जो मुख्य रूप से दृष्टि दोष होता है वो मायोपिया और क्या होता है, मायोपिया और नियर साइटनेस, मतलब मायोपिया या निकट दृष्टि दोष। दोस्तों निकट दृष्टि दोष हिंदी में नहीं पूछता है, वो मायोपिया करके इस तरह से पूछता है। उसका देखिए हाई हाइपरमेट्रोपिया और फार साइटनेस, यहाँ पे क्या है कि मतलब दूरदृष्टि दोष या क्या है कि हाइपरमेट्रोपिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रेस बायोपिया, प्रेस बायोपिया में क्या होता है ना कि मतलब ये तीनों दोष है जिसमें बारी बारी से हम इसको डिटेल से जान लेते हैं। देखिए दोस्तों पहला मायोपिया या निकट दृष्टि दोष, इसमें क्या होता है ना कि निकट दृष्टि दोष में मनुष्य दोस्तों निकट की वस्तु साफ साफ दिखाई देती है और दूर की वस्तु साफ साफ नहीं दिखाई देती है। तो यहाँ पे देखिए एक सामान्य आंख जो होता है वो इस तरह का, मतलब उसका किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब जो होता है वो रेटिना पे बनता है और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी दोस्तों 25 सेंटीमीटर होता है। ये भी क्वेश्चन पूछता है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर होती है। अब क्या होता है, मायोपिया से ग्रसित आंख जो होता है दोस्तों उसमें क्या होता है कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब ये रेटिना पे न बनकर यहाँ देखिए पहले बन जाता है। यहाँ पे वस्तु जो है सो उसको दूर की वस्तु आभासी प्रतीत होने लगता है, मतलब सही एग्जैक्ट से उसको नहीं दिखता है। उसके बाद देखिए इसको उपचार पूछता है दोस्तों, अगर दूर ये निकट दृष्टि दोष किसी व्यक्ति को हो गया है या मायोपिया हो गया है तो उसको उपचार करने के लिए अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग किया जाता है। अवतल लेंस दोस्तों कनकेव लेंस उसको बोला जाता है, कनकेव लेंस या अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों हाइपरमेट्रोपिया या दूरदृष्टि दोष। तो हाइपरमेट्रोपिया या दूरदृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों, स्वस्थ देखिए स्वस्थ आंख का या आई का दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि प्रतिबिंब रेटिना पे बनता है, वह रेटिना पे न बन के क्या होता है ना कि रेटिना के पीछे बनता है। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि किस दृष्टि दोष में।
किसी वस्तु का प्रतिबिंब जो है सो रेटिना पे न बन के रेटिना के पीछे बनता है। तो दोस्तों ये दूरदृष्टि दोष में बनता है। इसको उपचारित करने के लिए दोस्तों उत्तल लेंस कॉन्वेक्स लेंस का यूज किया जाता है। ये क्वेश्चन पूछता है। चलिए उसके बाद देखिए दोस्तों प्रेस प्रेस बायोपिया, इसको जरा दृष्टि दोष या अबिंदुकता के नाम से जाना जाता है। ये दोस्तों क्या होता है ना कि बढ़ते उम्र के साथ क्या होता है कि आंख में जो सिलियरी पेशिया होता है या उसका जो देखिए यहाँ पे लेंस होता है वो उसका क्या होता है ना कि मतलब लचक जो है सिलियरी पेशियां का कम जाने के कारण मनुष्य क्या होता है कि धुंधली रूप मतलब स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। तो इसको दूर करने के लिए दोस्तों क्या होता है ना कि मतलब आजकल उसको सर्जरी के द्वारा कंटैक्ट लेंस वगैरह का लगाकर ठीक किया जाता है। और इसी स्थिति में क्या होता है ना कि किसी किसी मनुष्य को दोनों एक साथ हो जाता है, जैसे मायोपिया हो गया, हाइपरमेट्रोपिया हो गया। तो दोस्तों इसको दूर करने के लिए बाईफोकल लेंस का यूज किया जाता है। तो पूछता है कि बाईफोकल लेंस का उपयोग किस रोग को दूर करने, तो मायोपिया और हाइपरटोपिया दोनों से, हाइपरट्रोपिया दोनों से जो ग्रसित होगा उसमें बाईफोकल लेंस का यूज किया जाता है, जिसमें कॉनकेव और और कॉन्वेक्स जो है सो दोनों लेंस का उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों ये पूछता है कि देखिए दोनों लेंस का उपयोग मतलब इसको बाईफोकल लेंस बोला जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। अब ये एक क्वेश्चन और इसमें से दोस्तों बनता है कि मतलब एक ही चश्मे में दो लेंस होता है तो ऊपर कौन सा लेंस होता है और नीचे कौन सा लेंस होता है। तो देखिए एक अवतल लेंस निचले हिस्से में होता है और उत्तल लेंस यहाँ पे देखिए ऊपरी हिस्सों में दोस्तों अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है और निचले हिस्सों में दोस्तों उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। मतलब ऊपर हिस्से में अवतल हो जाएगा और निचले हिस्से में दोस्तों उत्तल हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछता है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट देखिए फोर्टी नंबर, अनुवांशिकता शब्द मुख्य रूप से किससे संदर्भित है? दोस्तों अनुवांशिकता शब्द जो है वो अनुवांशिकी से संदर्भित है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों फोर्टी वन, जिन डिब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टीन की परत चढ़ी होती है, ना कि जिंक की। क्यों दोस्तों? ये कहता है कि जो खाना पैक होता है वो जो जो डब्बे में उस पर टीन की परत चढ़ी होती है। क्यों? क्योंकि देखिए टीन जिंक की तुलना में अधिक क्रियाशील होता है, ये नहीं होगा। टीन यहाँ पे देखिए जिंक जो है टीन की तुलना में अधिक क्रियाशील है, यही आंसर हो जाएगा दोस्तों बी नंबर। क्योंकि यहाँ पे देखिए टीन कम अभिक्रियाशील है जिंक की तुलना में, तो इसी वजह से जो है सो मतलब खाना के साथ जो है उसका रिएक्शन जल्द नहीं हो पाता, लेकिन जिंक जो है सो तुरंत उसके साथ अभिक्रिया करके भोजन को जो है सो जहरीला बना देगा।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों 42 नंबर, वह प्रक्रिया जिसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तन किया जाता है, तो कौन सा है? देखिए दोस्तों ऑक्सीकरण, अपचयन, जलीय विश्लेषण, उपयुक्त। तो दोस्तों ये जो होता है अपचयन होता है, इसको रिडक्शन बोलते हैं, इसको अपचयन उपचक उपचयन भी बोला जाता है। मतलब ये इंग्लिश में ना पूछकर ये हिंदी नाम में ये पूछता है। चलिए इसके बारे में हम दोस्तों जान लेते हैं। ये ऑक्सीकरण और अवकरण जो होता है एक ही साथ अभिक्रिया होता है, इसको दोस्तों रेडॉक्स रिएक्शन बोला जाता है। मतलब अपचयन और उपचयन जो भी बोलिए, या यहाँ पे क्या होता है ना कि ऑक्सीकरण, देखिए ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ये मतलब दोनों अभिक्रिया साथ साथ होता है, इसको रिडॉक्स रिएक्शन बोला जाता है। अब कब होता है दोस्तों, देखिए यहाँ पे कोई मान लीजिए कोई पदार्थ ए है और कोई पदार्थ यहाँ पे बी है, तो बी जब इलेक्ट्रॉन को क्या करता है ना कि लॉस करता है, मतलब त्यागता है, उसका क्या हो जाता है दोस्तों, उसका ऑक्सीडेशन हो जाता है। क्वेश्चन पूछता है अगर कोई तत्व जो है सो इलेक्ट्रॉन को त्याग रहा है तो उसका क्या हो जाता है, तो दोस्तों उसका ऑक्सीडेशन होता है और जिसको ऑक्सीकरण बोला जाता है। और कोई देखिए कोई जो तत्व है दोस्तों वो क्या करता है ना कि मतलब इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, देखिए गेन करता है, तो वो उसका रिडक्शन होता है। तो जो, जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है उस पर माइनस होता है और जो इलेक्ट्रॉन को त्यागता है उसको उस पर प्लस होता है। तो ये दोस्तों अवकरण और जो है सो ऑक्सीकरण से संबंधित इस तरह के प्रश्न को पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों क्या पूछा गया था, एक प्रिंटर की गुणवत्ता किससे निर्धारित होती है? दोस्तों एक प्रिंटर की गुणवत्ता पूछ रहे थे, गुणवत्ता जो होता है यहाँ पे बिंदु प्रति इंच मतलब डॉट पर इंच से मापा जाता है। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे गुणवत्ता की बात कर रही है, स्पीड की बात नहीं कर रही है। स्पीड जो होता है, चलिए इसके बारे में हम कुछ देख लेते हैं। देखिए प्रिंटर का जो है सो गति जो होता है दोस्तों वो पीपीएम में मापा जाता है। पीपीएम का मतलब क्या होता है, पेज प्रति मिनट होता है। और यहाँ पे जो उसका गुणवत्ता जो होता है वो डीपीआई में मतलब डॉट प्रति इंच में मापा जाता है। यहाँ पे देखिएगा फॉर्म भरते समय भी जो दोस्तों कहता है कि 100 डीपीआई में इमेज होना चाहिए या इससे कम होना चाहिए। तो जितना ज्यादा डीपीआई रहेगा उतना पिक्चर का क्वालिटी अधिक हो जाएगा। देखिए नॉर्मल प्रिंटर जो यूज होता है उसमें 300 डीपीआई से लेकर कितना 600 डीपीआई तक जो पर्सनल प्रिंटर होता है उसमें यूज होता है। और जो लेबोरेटरी का प्रिंटर होता है उसमें ज्यादा डीपीआई यूज करता है।
चलिए नेक्स्ट देखिए, वहां दोस्तों प्रिंटर की गति की बात हो रही थी, अब यहाँ पे सीपीयू की गति की बात करेगा। सीपीयू का मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जो पूछता है कंप्यूटर में, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है दोस्तों, सीपीयू को कहा जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को बोला जाता है। तो यहाँ पे देखिए इसकी गति को एचजेड में मापा जाता है, हर्ट्ज में। अब अभी जो आधुनिक कंप्यूटर सब निकलता है दोस्तों, मॉडर्न जो निकलता है, उसमें जी एच जेड से मापा जाता है, मतलब गीगा हर्ट्ज में मापा जाता है, जी एच जेड। तो यहाँ पे जो ये देखिए प्रोसेसर है, सीपीयू के अंदर ये छोटा सा चिप जैसा ये होता है, इसी में सारा प्रोसेसिंग का वर्क होता है कंप्यूटर में। तो यहाँ पे देखिए वन जी एच जेड से लेकर three point eight G H Z तक जो है सो होता है मॉडर्न जो है सीपीयू का गति जो होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं दोस्तों। देखिए ट्रैकोमा रोग किससे संबंधित होता है? ट्रैकोमा रोग जो है दोस्तों देखिए फेफड़ा, कान और आंख। तो ट्रैकोमा रोग जो है दोस्तों आंख से संबंधित एक बीमारी है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूटन के गति के तीसरे नियम का उपयोग करता है? दोस्तों न्यूटन का जो तीसरा गति नियम है, थर्ड लॉ है, वो क्या होता है? प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तो देखिए तीरंदाजी और अंतरिक्ष ये दोनों जो है सो न्यूटन के तीसरे गति का नियम होता है। अब वेंचुरीमीटर, दोस्तों वेंचुरीमीटर न्यूटन के तीसरे गति नियम से संबंधित नहीं है। वेंचुरीमीटर क्या होता है दोस्तों, ये पानी तरल की जो स्पीड को मतलब उसका वेग को मापता है। तो ये यहाँ पे ये किस पे काम करेगा, ये आर्किमिडीज के सिद्धांत पे काम करेगा। पूछ देगा वेंचुरीमीटर किसके सिद्धांत पे काम करता है दोस्तों, आर्किमिडीज के सिद्धांत पे काम करेगा। और ये दोनों यहाँ पे हो जाएगा, इसलिए डी आंसर हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसके बारे में हम न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन से बहुत सारा प्रश्न साइंस में पूछा जाता है। देखिए फर्स्ट लॉ, सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ। यहाँ पे क्या कहता है ना कि कहता है a body motion remain the motion और a body at rest remain at rest unless acted upon by a force. दोस्तों यहाँ पे कहा गया है कि कोई भी वस्तु अगर विराम में है वह विराम में ही रहेगा, या गति में है तो गति में ही रहेगा, उसके अवस्था में परिवर्तन तब तक नहीं होगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल काम न करेगा। तो ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ होता है दोस्तों। फर्स्ट लॉ को दोस्तों जड़त्व का नियम भी बोला जाता है, इनर्शिया, लॉ ऑफ इनर्शिया बोला जाता है। क्वेश्चन पूछेगा लॉ ऑफ इनर्शिया या जड़त्व का नियम किस नियम को बोला जाता है, तो न्यूटन के प्रथम गति नियम से को ही बोला जाता है। दोस्तों इससे एक प्रश्न और पूछता है कि न्यूटन के प्रथम गति नियम से क्या प्राप्त होता है, तो यहाँ पे जो है सो बल का परिभाषा प्राप्त होता है। दोस्तों पूछेगा कि बल का परिभाषा जो है सो किस नियम से होता है, देखिए परिभाषा जो है सो दोस्तों न्यूटन के फर्स्ट गति नियम से होता है। सेकंड गति नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। दोस्तों पूछेगा बल का व्यंजक, बल का व्यंजक क्या होता है? एफ बराबर एम ए होता है। तो बल का व्यंजक जो होता है वो द्वितीय गति नियम से होता है। तीसरा गति नियम से दोस्तों यहाँ पे क्या होता है ना कि ये प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया होता है। तो ये दोनों फर्स्ट और सेकंड से ज्यादातर प्रश्न आपका पूछा जाता है। और रही बात, चलिए एग्जाम्पल कुछ देख लेते हैं। देखिए न्यूटन गति के पहला नियम है, कोई कार रेस्ट में है या कोई लड़का देखिए ये बर्फ से पिघ मतलब उस पे क्या कर रहा है कि आइस पे फिसल रहा है, बॉल देखिए रेस्ट में है, स्विमिंग पेंडुलम पेंडुलम अगर घूम रहा है तो तब तक घूमेगा जब तक इस पे कोई बाहरी बल जैसे हवा के द्वारा घर्षण के कारण ये रुकेगा, स्पेस ट्रेवल या इस तरह से ये जो दिख रहा है वो आपका न्यूटन के फर्स्ट गति नियम का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट देखिए न्यूटन के सेकंड गति नियम। दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न पूछा गया है और यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाएगा। तो देखिए किसी वस्तु को स्थानांतरित करने का प्रयास करना, कार और ट्रक को धक्का देना, रेसिंग कार, गेंद को किक करें, कार दुर्घटना, ऊंचाई से फेंकी गई वस्तु, उसका देखिए कराटे खिलाड़ी द्वारा ईंटों को स्लैब मतलब एक ही बार में तोड़ देना, कार चलाना, ये सब दोस्तों न्यूटन के सेकेंड गति नियम का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं न्यूटन्स का। दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी मैंने बताया है फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया बोला जाता है, सेकेंड लॉ क्या होता है acceleration force and to and mass इसको बोला जाता है, एफ बराबर एम ए। उसका थर्ड लॉ को एक्शन रिएक्शन बोला जाता है। चलिए उसको थर्ड लॉ का कुछ एग्जाम्पल देखिए, जैसे बंदूक से गोली छूटना। दोस्तों इसमें क्या होता है ना कि आगे की ओर अगर गोली जा रहा है तो बंदूक उतना ही झटका से पीछे की ओर आता है। उसका देखिए यहाँ पे फाइटिंग करना, ये इसमें भी जो है न्यूटन का थर्ड लॉ काम करता है। उसके बाद देखिए नाव पे से कूदना, तो दोस्तों जितना आगे अगर नाव पर से कूद रहा है तो नाव भी क्या होता है ना अलग होता है। तो ये सब गति का मतलब न्यूटन के थर्ड गति नियम को फॉलो करता है। और देखिए यहाँ पे रॉकेट प्रोपल्सन मतलब रॉकेट परीक्षण में दोस्तों उसका रोलिंग ए बोट, नाव को खेवना, तो ये सब जो है न्यूटन के तीसरे गति नियम का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे न्यूटन के गति पहला नियम को दोस्तों जड़त्व का नियम कहता है, दूसरा देखिए द्रव्यमान और त्वरण का नियम कहता है, तीसरा ये क्वेश्चन दोस्तों पूछता है दूसरा नियम का ये परिभाषा लिख देगा, किसी पिंड के संवेग में परिवर्तन की दर आरोपित बल के समानुपाती होता है तथा बल की दिशा में घटित होता है। अब यहाँ पे दे देगा ऑप्शन ये न्यूटन का कौन सा गति नियम है, तो दोस्तों ये न्यूटन का सेकेंड गति नियम है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख ले रहे हैं। देखिए दोस्तों 46 नंबर, रासायनिक गुणों को अपरिवर्तित रखे हुए एक परमाणु के नाभिक में जोड़े जाने वाले कण। दोस्तों परमाणु जो होता है वो तीन कणों से मिलके बना होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। यहाँ पे परमाणु का जो देखिए परमाणु दोस्तों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलके बना होता है। और परमाणु का जो नाभिक होता है दोस्तों, नाभिक क्या होता है ना, बीच में होता है जो सेंटर होता है, उसमें दो तत्व होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है। और इलेक्ट्रॉन जो होता है देखिए ये बाहर के कक्षा में दोस्तों क्या होता है ना कि ऑर्बिट में ये चक्कर काटता है। तो इलेक्ट्रॉन पे ऋण आवेशित होता है, निगेटिव होता है, प्लस भी ई माइनस भी ई इसको कहेंगे दोस्तों, इलेक्ट्रॉन को माइनस भी ई। और प्रोटॉन जो होता है वो प्लस भी ई, मतलब उस पे प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होता है, और न्यूट्रॉन चार्ज लेस होता है, उस पे कोई चार्ज नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो उसमें जोड़ेंगे वो न्यूट्रॉन जोड़ेंगे, ए नंबर। चूंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जोड़ने से परमाणु का गुण में परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे न्यूट्रॉन अगर जोड़ देते हैं तो परमाणु के गुण में परिवर्तन नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि परमाणु का जो मतलब द्रव्यमान में परिवर्तन हो जाएगा। तो द्रव्यमान परमाणु का जो परमाणु भार है वो उसका बदलेगा और ये हो जाएगा, उसका समस्थानिक हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे प्रश्न देखिए दोस्तों, एलन मस्क द्वारा सिग्नेचर ब्लू बर्ड लोगों को बदलकर एक्स लोगों को घोषणा करने से पहले 2012 में अपने अंतिम संस्करण में ट्विटर के प्रतिष्ठित वर्ड निर्माता, देखिए वर्ड निर्माता के रूप में किसे आ, माना जाता है दोस्तों। क्या है ना कि ट्विटर का जो है सो पहले ये लोगो था ब्लू बर्ड इस तरह का, अब जो है सो ट्विटर का नाम बदल के दोस्तों एक्स हो गया है। अब ये लोगो, ये सेकंड नंबर का ये लोगो हो गया है। तो मतलब ये जो बर्ड वाला था उसका आविष्कारक मतलब किसने बनाया था दोस्तों, ये जो थे वो मार्टिन ग्रासर थे। बी नंबर ये आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, इस वर्ष रिलीज हुई उच्च अवधारणा विज्ञान के बारे में प्रसिद्ध फिल्म ओपेनहाइमर। देखिए ओपेनहाइमर दोस्तों ये 2023 में रिलीज हुई थी, के निर्देशक कौन है दोस्तों? इसके जो निर्देशक है वो देखिए ये ए नंबर हो जाएगा क्रिस्टोफर नोलन दोस्तों, ए नंबर ये आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 49 नंबर, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल खेलों के 2026 संस्करण की मेजबानी से अपने, देखिए 26 की मेजबानी से इसके आयोजन पर भारी अनुमानित व्यय के कारण अपना नाम वापस ले लिया। दोस्तों ये जो 2026 में राष्ट्रमंडल खेल होने वाला था उसमें क्या है ना कि अधिक धन जो है सो खर्च होने का अनुमान था, जिस कारण किसने वापस ले लिया, मतलब वो क्या किया कि मेजबानी करने से मना कर दिया। तो वो दोस्तों कौन थे, विक्टोरिया में होने वाला था, ऑस्ट्रेलिया। सी नंबर आंसर हो जाएगा, उसने मना कर दिया। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों पूछा गया, देखिए हाल ही में बने विपक्षी राजनीतिक दलों के गठबंधन INDIA India का पूर्ण रूप क्या है? दोस्तों ये इंडिया एक गठबंधन, INDIA एक नया गठबंधन बना है जिसमें बहुत सारे विपक्षी दल के मतलब नेता शामिल है। विपक्षी दल क्या है, इसमें से बहुत अलग भी हो गए हैं, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए इसका मतलब होता है दोस्तों Indian National Development Inclusive Alliance. दोस्तों ए नंबर यही हो जाएगा, यही इसका फुल फॉर्म है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट फिफ्टी वन देखिए, अगस्त 2023 में जब चंद्रयान टू चंद्र ऑर्बिट ने चंद्र थ्री के लैंडर मॉड्यूल से संपर्क स्थापित किया तो उसने उसे क्या संदेश भेजा था? ऑप्शन देखिए, welcome home, चलो चांद के पार चले, उसका देखिए welcome बडी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों जब चंद्रयान थ्री जो है क्या है ना कि चंद्रयान टू के ऑर्बिट में प्रवेश किया, कक्षा में प्रवेश किया, तो यहाँ पे क्या है ना कि वो एक मैसेज भेजा चंद्रयान टू, तो क्या भेजा था? तो welcome बडी भेजा था। सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए 52 नंबर। दोस्तों उन्नीस सौ नवासी में लोकतंत्र समर्थक लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को कुचलने वाले चीन के पूर्व राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए चीन के जो पूर्व राष्ट्रपति थे वो कौन थे? जियांग में जेमिनी, जिमा, जियांग जेमिनी थे दोस्तों, सी नंबर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों 53, आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे चुना गया है? दोस्तों आयरलैंड के जो प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए ऑप्शन देखिए, सन्ना मरीन, रॉबर्ट अवेला, लियो वराडकर। तो दोस्तों ये देखिए 54, भारत में आयोजित भारत में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में अफ्रीकी संघ को अस्थायी सदस्य बना, बनाया गया है। अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों अफ्रीकी संघ के जो अध्यक्ष हैं वो अजा, अजाली असोमनी है। दोस्तों अजाली असोमनी जो है सो अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष है। ए नंबर आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों 55 नंबर, भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार भारत की निम्नलिखित भौतिक फिजियोग्राफिक इकाइयों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, मतलब बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों ये जो भौगोलिक क्षेत्र का जो मतलब देखिए क्षेत्रफल होता है दोस्तों वो समुद्र की ओर से मतलब इंडिकेट किया जाता है। तो पहले तो हो जाएगा देखिए तटीय मैदान, दोस्तों तीन से शुरू हो रहा है तो तीन से शुरू होने वाला यहाँ पे ए नंबर ऑप्शन है, देखिए तटीय मैदान हो जाएगा। उसके बाद आता है एक नंबर केंद्रीय उच्च भाग होता है, उसके बाद दो नंबर देखिए महान मैदान, उसके बाद चार नंबर उत्तरी पर्वत, ए नंबर इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों निम्नलिखित श्रेणियों को उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। दोस्तों यहाँ पे मैप से भारतीय भारत के मैप से जो है सो प्रश्न को पूछ लिया गया है, पहले कौन आता है। देखिए दोस्तों तो इसमें लद्दाख, काराकोरम, पीर पंजाल, उसके बाद देखिए जांस जांस्कर। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आता है यहाँ पे देखिए काराकोरम आता है, दो नंबर इसका हो जाएगा। उसका लद्दाख आता है, उसके बाद आ जाता है जांस्कर, उसके बाद आता है दोस्तों पीर पंजाल। तो दोस्तों ये आप मैप में आप फाइंड कर सकते हैं, जैसे भारत का नक्शा ले लीजिए, उसको जूम करिएगा दोस्तों तो वहां पे क्या होता है ना कि सब का नाम वहां पे लिखा जाएगा, तो इसको एक बार आपको देखना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों 57, भारत में मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवात की उत्पत्ति होती है। दोस्तों भारत में जो मानसूनी सीजन में अधिकांश जो चक्रवात होता है वो देखिए बी नंबर होता है, 10 डिग्री उत्तरी और 15 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में होता है, बी नंबर। ये सब दोस्तों मेमोरी बेस्ड प्रश्न है, ये सब आपको याद करने वाली प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट देखिए 58, निम्नलिखित में से कौन सा भूस्खलन प्रवृत्ति प्रोन नहीं है? दोस्तों किस क्षेत्र में जो है भूस्खलन की मतलब नहीं होता? देखिए पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और हिमालय क्षेत्र। तो दोस्तों यहाँ पे ज्यादातर पहाड़ी एरिया है और जो मतलब वहाँ पे ये भूस्खलन देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पूर्वी घाट में जो है कम है, तो इसलिए बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए 59, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित होता है? दोस्तों उग्र जो चक्रवात होता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात होता है, वो किसमें होता है, प्रभावित होता है? मालाबार, कोरोमंडल और कोंकण। तो दोस्तों ये कोरोमंडल होता है, बी नंबर।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो क्या कहलाता है? दोस्तों यहाँ पे बहता पानी देखिए नीचे इमेज में दिया गया है, चिकनी मिट्टी को काट कर गहरा सतह इस तरह से तल बनाता है तो क्या कहलाता है? दोस्तों उसको क्या कहलाता है? गली कटाव बोला जाता है। ए नंबर हो जाएगा। सीट क्षरण नहीं होगा क्योंकि सीट क्षरण दोस्तों सीट क्या होता है? परत का ऊपर से बह के चला जाना वो सीट क्षरण होता है। वनों की कटाई, इससे वन, वन का कोई मतलब नहीं है इससे। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। 61 देखिए, निम्नलिखित में से कहाँ अक्टूबर और नवंबर के महीने में भारी बारिश होता है? दोस्तों यहाँ पे देखिए कोरोमंडल तट पे होता है। बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। कोरोमंडल तट पे दोस्तों अक्टूबर और नवंबर के महीने में भारी बारिश होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को देखिए, फलों एवं सब्जियों की खेती क्या कहलाता है? देखिए फूलों की खेती कृषि और बागवानी। दोस्तों फलों और सब्जियों की खेती जो होता है वो बागवानी कहलाता है, सी नंबर। कृषि के अंतर्गत दोस्तों, कृषि के अंतर्गत पशुपालन भी आ जाता है, इसीलिए इसको नहीं यहाँ पे कहेंगे, ये बागवानी को टिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान पटना, आरा और शाहाबाद जिले में किसने नेतृत्व किया था? दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जो पटना, आरा और शाहाबाद जिले में किए थे वो कुंवर सिंह किए थे, सी नंबर आंसर। जी दोस्तों राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल का संबंध जो है सो यहाँ पे ये नील विद्रोह से इसका मतलब संबंध, चंपारण में नील विद्रोह से, और नामादार खां का यहाँ पे नहीं है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। बंगाल का विभाजन प्रभावी कब हुआ था? दोस्तों देखिए 14 अक्टूबर 1905 को, 15 अक्टूबर 1905, 16 अक्टूबर 1905 को। तो बंगाल विभाजन दोस्तों ये सी नंबर हो जाएगा, 16 अक्टूबर दोस्तों 1905 को प्रभावित हुआ था। दोस्तों बंगाल विभाजन हुआ कब था? तो दोस्तों यहाँ पे उन्नीस या उन्नीस बीस जुलाई, उन्नीस बीस जुलाई 1905 को दोस्तों हुआ था। तो और प्रभावी हुआ था दोस्तों 16 अक्टूबर 1905 को। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखिए। बंबई में कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो का प्रस्ताव पास किया गया। दोस्तों बंबई में कांग्रेस के द्वारा भारत छोड़ो का प्रस्ताव जो है 8 अगस्त 1942 को किया गया था। बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों 66, अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज कैसे किया? कांग्रेस की उदारवा कांग्रेस की उदारवादी नीतियों के कारण, उसके बाद भारत नेताओं की गिरफ्तारी के कारण, बांटो और राज करो की नीति के कारण, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों अंग्रेज जो भारत पे राज किया ज्यादा समय तक, वह बांटो और राज करो मतलब फूट डालो और राज करो की नीति के कारण किया। सी नंबर आंसर हो जाए। वो क्या किया ना कि धार्मिक आ, एक धर्म से दूसरे धर्म के लोगों को लड़वा दिया, एक राजा को दूसरे राजा से लड़वा दिया, इस तरह से मतलब वो ज्यादा समय तक शासन किया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। सिक्सटी से निम्नलिखित में से किस तिथि को रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा हुई थी? दोस्तों रानी विक्टोरिया की जो उद्घोषणा हुई थी वो एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को हुई थी। घोषणा क्या था दोस्तों? वो अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के बाद जो मतलब ज्यादा क्षति हुआ था, तो इसकी घोषणा क्या हुई थी कि कंपनी जो थी, ईस्ट इंडिया कंपनी जो शासन कर रही थी भारत में, उसका सारा जो शासन का शक्ति है उसको छोड़कर और ब्रिटिश सरकार को इसका स्वामित्व जो है सो सौंपा जाए, सत्ता जो है सो सौंपा जाए। तो यही घोषणा की थी रानी विक्टोरिया ने। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राजा राम मोहन राय नवीन शिक्षा का अग्रणी थे, बात सही है दोस्तों। आधुनिक शिक्षा का जनक दोस्तों राजा राम मोहन राय को आ, माना जाता है। उसका नेक्स्ट देखिए, स्वामी विवेका स्वामी दयानंद ने भारत भारतीयों के ना, लिए नारा दिया, ये भी सही है दोस्तों। भारत भारतीयों के लिए नारा जो है स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिए थे। नेक्स्ट देखिए, विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भाग लिया था। विश्व धर्म सम्मेलन जो हुआ था दोस्तों उसमें स्वामी विवेकानंद भाग लिए थे, तो सभी ऑप्शन सही है, तो डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, मतलब एक से अधिक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, इनमें से कौन सा इंग्लैंड में भारत के अनाधिकार दूत बने? दोस्तों अनाधिकार दूत जो बने वो सुरेंद्र, यहाँ पे देखिए सुरेंद्र नाथ बनर्जी नहीं होंगे, वो दादा भाई नौरोजी थे, बी नंबर, जो भारत मतलब इंग्लैंड में भारत के अनाधिकार दूत बने थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत सरकार अधिनियम 1935 को किसने गुलामी का चार्ट बताया था? महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, मौलाना हजरत मोहानी। दोस्तों इन सभी में से किसी ने नहीं किया था, उसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था इसको, तो ई नंबर इसको आंसर हो जाएगा। चलिए तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए Randhir super T T classes, और इससे संबंधित जो नोट्स है वो हम टेलीग्राम जो है Randhir super T T classes वहाँ जुड़ जाइए, वहाँ हम प्रोवाइड करते हैं, और चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी आपको FREE PDF NOTES मिल जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।